Hey guys, welcome back to Bhojpuri Chilliz. मैं हूं रुधीर। कैसे हैं आप लोग गाइस? आज हम लोग देखने वाले हैं Rajan Singh mukut भैया का एक अनदर video. गाना चोरी का साजिश किसका था? अ, Khesari lal Pramod Premi Yadav, Rajan Singh mukut। Okay, तो देखते हैं भाई किसने साजिश की है, ठीक है, और कौन सा गाना चोरी हो गया है। मतलब ये कंट्रोवर्सी तो मैंने सुनी भी नहीं है। <laughs> चलो देखते हैं यार कौन से गाने की बात हो रही है यहाँ पे, एंड, uh, उसके बाद में इसके बारे में बात करेंगे। Video की Orginal Link आपको एज यूजुअल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Do check out the channel and let's start the video.
नमस्कार दोस्तों, भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में Khesari lal Yadav का एक गाना रिलीज हो चुका है सौम्या के साथ। सौम्या टैटू गर्ल हैं और भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा इस बात को लेकर चर्चा चल रही थी कि इनके साथ Khesari lal Yadav किस प्रकार का काम करेंगे। लेकिन जब Khesari lal Yadav ने इनके साथ काम किया तो साथ में आया एक विवाद, जिसके बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं।
विवाद
जवाब तहार देब हम। आ तू कतना बड़ा गीतकार हव, एकरा खातिर तैयार रहियो।
कौ दिन तार जीवन चली पीछे घुमला से हैं? दू चार साल के बाद लगभग पानी फेंके।
भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में अगर कोई सबसे ज़्यादा नीचे जा सकता है गाना अपना चलवाने के लिए तो वो Khesari lal Yadav और उनकी टीम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस कदर से जनता को ये लोग बेवकूफ़ समझते हैं।
मतलब?
Khesari lal Yadav का जो ये वाला गाना आया है, अगर इसके राइटर के बारे में बात करें तो ये अखिलेश कश्यप है। मतलब मामला यहाँ पूरी तरीके से साफ है कि इस गाने का क्या बोल होंगे, इस गाने में क्या शब्द इस्तेमाल किया जाएगा, ये अखिलेश कश्यप के अलावा कोई नहीं जानता था। फिर प्रमोद प्रेमी यादव के पास ये गाना कैसे चला गया? दोस्तों, गाना चोरी होने का एक बड़ा साधारण सा तरीका ये है कि राइटर जो है वो गाना लिख के देता है म्यूजिक कंपनी में और म्यूजिक कंपनी वाला ही कुछ गड़बड़ कर देता है जिससे गाना चोरी हो जाता है। लेकिन यहाँ आपको समझना होगा कि ये जो गाना रिलीज हुआ है ये अन्नपूर्णा फिल्म से रिलीज हुआ है। ये जो गाना बना है ये अन्नपूर्णा फिल्म्स म्यूजिक कंपनी में गाना बना है। इस गाने को लिखा अखिलेश कश्यप ने और गाया Khesari lal Yadav ने है। तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि ये गाना प्रमोद प्रेमी यादव के पास चला गया? एक ही रास्ता है प्रमोद प्रेमी के पास ये गाना आने का। प्रमोद प्रेमी उठ के आए इनके घर, इनका गोदरेज खोल के कागज निकाल के लिख के अपने घर ले जाके रात भर में गा के भोरे रिलीज कर दिए या फिर रातें में रिलीज कर दिए। या फिर दूसरा ये हो सकता है कि आप प्रमोद प्रेमी का छाप के गाना रिलीज कर दिए और चोरी का इल्जाम आप उन पे ही लगा रहे हैं। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण, प्रमोद प्रेमी यादव का गाना डिलीट करवा दिया गया है रात में 10 बजे। अब हम आपको बताते हैं कि ये अन्नपूर्णा फिल्म से नहीं कराया गया है, इसको कराया गया है जेड म्यूजिक एमसीएन से। अगर अखिलेश कश्यप को इतना ही भरोसा था कि ये मेरा गाना है, Khesari lal Yadav पे इतना ही ट्रस्ट था कि नहीं Khesari lal Yadav ने ओरिजिनल गाना गाया है, तो आपको अपने चैनल यानी कि अन्नपूर्णा फिल्म से स्ट्राइक देना चाहिए। लेकिन आपने दिया जेड म्यूजिक एमसीएन से, जो कि Khesari lal Yadav का ही एक Channel है। दोस्तों हम यहाँ पे ये बात भी नहीं कह रहे हैं कि जब खेसारी लाल यादव का गाना लेट से आया और प्रमोद प्रेमी यादव का गाना पहले आया तो इस पे मालिकाना हक प्रमोद प्रेमी यादव ही रखते हैं। ये जांच का विषय है और बाद में दोनों सुपरस्टारों के द्वारा अगर खुलासा किया जाएगा तो पता चलेगा कि एक्चुअल में ये गाना किसका था। लेकिन जनता को बेवकूफ़ बनाना, इतनी तरीके से बेवकूफ़ बनाना, एकदम मूर्ख समझना जनता को, ये सुपरस्टारों के लिए आगे चल के बहुत घातक है। और भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री आज इसी वजह से, जो फिल्म इंडस्ट्री हुआ करती थी आज एल्बम इंडस्ट्री है। और भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की दुर्दशा तो ये है कि हॉल को तोड़ के मॉल बनाया जा रहा है।
दोस्तों ये है अल्पना सिनेमा हॉल। किसी जमाने में यहाँ पे फिल्में लगती थी और लोग यहाँ देखे आवत रहे पूरा परिवार के संगे। भोजपुरी पटना में अगर भोजपुरी के कोनो सेंटर रहे तो में से एगो रहे अल, अल्पना सिनेमा। लेकिन आवे वाला जनरेशन जौन बावे, जौन हमनी के कलाकार जे बनी, जे हीरो बनी, वो लोग के भविष्य पर ये बुलडोजर चलता। एमे सबसे बड़ा गुनाहगार हमारे इंडस भोजपुरी इंडस्ट्री।
दोस्तों यहाँ पे सोचो, गाना आप लिखते हैं, म्यूजिक कंपनी आपका, म्यूजिक बनाए आप, सुपरस्टार आपका, हर तरीके से जो गाना रिलीज हुआ वो आपके थ्रू हुआ और गाना उस सुपरस्टार के पास चला गया जो गाना गाए थे।
तो पिटला बिना बिगड़ता खेसरिया ए राजा जी।
खैर मेरे अंदाज से तो ये गाना एकदम सही गाए थे।
शर्म करो, भगवान से डरो।
दोस्तों मेरी राय में इस बात को समझना होगा कि ये बस गाना चलाने का एक धंधा है, जो धंधा वाले की तरह सुपरस्टार भोजपुरी के करते हैं, जो भी गाना चोरी का मामला भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में लेके आते हैं। दोस्तों ये पहली बार नहीं है खेसारी लाल यादव का। खेसारी लाल यादव आरा में दोबारा, का करे आरा जालू, लहंगा लखनऊआ टू जैसे तमाम गाने को इस तरीके से कंट्रोवर्सी में फंसा के बहुत ज़्यादा पहले भी विवाद करवा चुके हैं। दोस्तों इस गाने को जिसने भी लिखा है वो गाना बहुत ही प्यारा लिखा है और ये गाना वाकई काबिल तारीफ है।
बहुत सुंदर है।
दोस्तों जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस समय खेसारी लाल यादव का ही गाना बस यूट्यूब पर मौजूद है, प्रमोद प्रेमी यादव का नहीं है। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो खेसारी लाल यादव का ये गाना बहुत अच्छा है और इस गाने में एक बहुत ही अच्छी और टैलेंटेड भोजपुरी की और बिहार की बेटी को मौका मिल सकता था, जो कि कुछ इस प्रकार की हरकत तो नहीं करती,
छोटी बच्ची हो क्या?
अरे
वो अपने एक अच्छे टैलेंट को दिखाती, जिसके वजह से भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को एक नई कलाकार मिलती जो कि टैलेंटेड होती। उम्मीद है दोस्तों आप इस वीडियो को गहराई से समझे होंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
यहाँ पे ये वीडियो ख़त्म। एंड अभी देखो बात कर लेती हूँ, मुझे इतना कंट्रोवर्सी के बारे में, इसके बारे में पता नहीं था, ठीक है। मैंने ये गाना सुना है और मैंने काफ़ी इन्जॉय किया है, मुझे बहुत अच्छा लगा ये गाना, पहली बात तो। और दूसरी बात, जैसे, जैसा कि यहाँ पे मतलब बोला गया है कि गाने में ऐसी ऐसी हरकतें नहीं होनी चाहिए, तो पहली बात तो <laughs> ये जो भी डायरेक्टर होता है वो उनकी पसंद का होता है, बिल्कुल उनकी पसंद के अलावा कोई भी एक्टर या एक्ट्रेसेस, कोई भी एक्टर या एक्ट्रेस किसी भी तरीके का कोई भी जेस्चर गाने में या मूवी में या सीन में कभी भी शो ही नहीं कर सकता अगर डायरेक्टर ने ना बोला हो तो, है ना। तो ये कम्प्लीटली डायरेक्टर का ही यहाँ पे मोटिव हो सकता है कि किसको कैसे शो करना है, किसको कैसे बताना है, दिखाना है, कैसे क्या करना है, ठीक है। मेरा ओपिनियन तो यही है यहाँ पे। दूसरी बात, अगर गाने का राइट अखिलेश कश्यप के पास है, है ना, सीधी सी बात है यार, वाकई अगर तुम्हारे पास गाने का राइट है, तुमने गाया है वो गाना और तो मतलब तुमने लिखा है वो गाना, ठीक है, राइटर कम्प्लीटली तुम हो, कंपनी तुम्हारी है, देन वो किसी और सिंगर के पास कैसे जा सकता है? लाइक like, यही हो सकता है कि भाई किसी ने उठ के तुम्हारा गाना किसी और ने रख दिया हो, लिख दिया हो, कर दिया हो, भाई कैसे, ये मुझे समझ में नहीं आता यार कैसे ये गाने चोरी हो जाते हैं। और दूसरी बात, मतलब जनता को क्या लगता है कि वो पहली बात तो कॉपीड गाना सुनते ही क्यों हैं? जब कॉपीड गाने पर अगर व्यूज़ नहीं आएंगे तो ये ऐसे सिंगर, राइटर्स वगैरह ये सब कॉपी करना बंद कर देंगे, है ना। अच्छा, यहाँ पे जैसा कि ये था कि ये बोला गया खेसारी लाल की टीम के द्वारा ये काफ़ी बार ये चीज़ हो चुकी है, तो ये पहले भी हो चुका है एंड इस पे ध्यान भी दिया जाना चाहिए, क्योंकि ऐसे ना फिर एक स्टार की बदनामी भी होती है, उसके आ, मतलब आप पता नहीं उसने किया भी हो चाहे ना भी किया हो, लेकिन जिस नाम से लाइक खेसारी ना, नाम से ही, खेसारी लाल यादव के नाम से ही वो कंपनी जब चल रही है, लोग बाग उन्हें देख रहे हैं, तो नाम किसका बदनाम होगा यहाँ पे? खेसारी लाल यादव का। तो अगर उनकी टीम से भी कोई ऐसी हरकत कर रहा है ना, तो उन्हें देखना चाहिए, जांचना चाहिए, इस चीज़ को रोकना चाहिए, है ना। ये जिम्मेदारी बनती है टोटली, और इस चीज़ को मुझे लगता है शायद आगे जाके इस चीज़ को सुधारा जा सकता है, और सुधार लें तो तो ही बेहतर है, क्योंकि जिस तरीके से सिंगल स्क्रीन सिनेमा बॉलीवुड में, सॉरी, जिस तरह से भोजपुरी के सिंगल स्क्रीन सिनेमा जो हैं वो ख़त्म हो रहे हैं, उस हिसाब से यार लगता नहीं है मूवीज़ या मतलब गानों के लिए कभी ये सिनेमा घर वगैरह रह जाएंगे, क्योंकि तोड़ कर उसे मॉल बनाया जा रहा है, क्योंकि लोग ही नहीं आ रहे हैं, मूवीज़ ऐसी बन रही हैं कि कोई परिवार के साथ बैठ के देख नहीं सकता, है ना। तो एक अच्छा कॉन्सेप्ट जब तक नहीं आएगा तब तक उद्धार होना तो नामुमकिन है। चलो यार, I hope आप लोग को रिएक्शन मेरा थोड़ा सा समझ में आया होगा। अगर आपको आ, मतलब इस कंट्रोवर्सी से रिलेटेड कुछ भी comment करना हो तो आप मुझे बता सकते हैं। सभी का ओपिनियन अपना मायने रखता है, ठीक है, और सभी का ओपिनियन डिफरेंट होता है। ज़रूरी नहीं है कि एक इंसान जो चीज़ सोच रहा है वही चीज़ दूसरा इंसान भी सोच रहा होगा, है ना। शायद आप डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव से भी सोच सकते हैं, तो ये आपका पर्सनल ओपिनियन है एंड I hope आप लोग को आ, पसंद आया होगा, समझेंगे आप मेरी बात, ठीक है। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो चैनल को। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।